isha malviya आज जानबूझकर एक लड़ाई मोल लेना चाहती थी टीम ए के साथ, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया दोस्तों। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो सुबह सुबह विकी और ईशा बर्तन मांज रहे थे और वहां पर विकी ईशा को शांत कराने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ईशा बार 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 टॉन्ट्स मार रही थी, ताने मार रही थी और जोर जोर से ताने मार रही थी ताकि टीम ए वालों को यानी कि मुनव्वर, अभिषेक, मनारा और अरुण को सुनाई दे जाए और घर में बड़ी लड़ाई हो। हालांकि विकी ऐसा नहीं चाहते थे, वो बार बार ईशा को ये करने से रोक रहे थे, लेकिन उसके बावजूद ईशा ये सब कुछ कर रही थी। और यहाँ पे उन्होंने जो है एक गाना गाया मनारा के लिए कि ये गाना मनारा मुनव्वर के लिए गाएगी कि उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना, दहलीज फिनाले की भी पार करा दे। तो यहाँ पे इनका कहना है कि भाई मुनव्वर की उंगली पकड़ पकड़ कर मनारा आगे बढ़ी है और उसने कुछ भी नहीं किया है। तो आज ईशा जो है कुछ ऐसे मूड में है कि वो सबसे बेमतलब भिड़ी जा रही हैं। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।